इंसान इस दुनिया की सर्वोत्तम कृति। जब से यह दुनिया में आया है तब से उसने अपने आप को जानने की कोशिश की है और कुछ सवाल उसे हमेशा विचलित करते हैं, जिसमें से सबसे पहला सवाल है हु एम आई, मैं कौन हूं। दूसरा सवाल है फ्रॉम वेयर I केम, मैं कहां से आया हूं। तीसरा सवाल है what is a universe, यह ब्रह्मांड क्या है। चौथा सवाल है what is my current existence, मेरा वर्तमान अस्तित्व क्या है। और पांचवा सवाल है what will be my existence after death, मृत्यु के बाद मेरे जीवन का क्या अस्तित्व है। ये कुछ सवाल हैं जो हर किसी इंसान के मन में उठते हैं और वो इसका उत्तर पाना चाहते हैं। सबसे पहले इंसान के मन में ये सवाल है कि मैं कौन हूँ, और ये जानने का प्रयास है, उसकी भावनाओं को समझने का प्रयास है। मेरा जीवन क्या है, किस प्रकार से ये चल रहा है, किसके द्वारा नियंत्रित है, उसके जीवन में होने वाली सुख दुख की घटनाएँ क्या हैं, जीवन में किस प्रकार से घटनाएँ घटती हैं, उनका प्रभाव क्या पड़ता है, हमारी इच्छाएँ क्या हैं, हम क्या पाना चाहते हैं, क्या मानना चाहते हैं, इन सभी का मिश्रण बनकर एक खुद का एक भावनात्मक आकार लेता है। और साथ ही साथ हमारे अंदर का यह एहसास हमें एक दूसरी दुनिया के लोगों से समानांतर बनाता है और उस पे हमें विश्वास करने का मन करता है, जिसे हम कह सकते हैं कि हमारा खुद के अंदर का एहसास। और वो जो एहसास है इस प्रकार का एहसास प्रस्तुत करता है कि कोई एक शक्ति है जो हमें संचालित कर रही है, हमारे ऊपर नियंत्रण कर रही है, और वो शक्ति है सुपर नेचुरल पावर। एक ऐसी शक्ति जो हमारे जीवन के समानांतर चल रही है, हमारे जीवन पर सीधा प्रभाव डाल रही है और उसी के शक्ति के नियंत्रण से सारी सारी चीज़ें चल रही हैं, जिसे हम कह सकते हैं भगवान, ईश्वर।
ये जो शक्ति है, इस शक्ति को हम अपने सेल्फ इमोशन के ज़रिए इन चीज़ों पर हम विश्वास करते हैं, इन एहसास को मानते हैं और उस पर विश्वास करते हैं। इसके बाद में जो दूसरा प्रश्न है कि फ्रॉम वेयर I केम, मैं कहाँ से आया हूँ। इस प्रश्न के उत्तर में ये जो सिद्धांत देता है कि ये भी दुनिया जो है या मैं खुद स्वतः क्रिएशन यानी रचना के सिद्धांत पर मैं आया हूँ। इसको सुपरनैचुरल पावर या ईश्वर या भगवान या God उसने रचित किया है, उसी को बनाया है। इसके साथ साथ में वो फिर तीस-, तीसरे प्रश्न को उत्तर ढूँढने की कोशिश करता है कि ये ब्रह्मांड क्या है। इस ब्रह्मांड को जानने में फिर, फिर से वो विश्वास करता है कि उसी सुपरनैचुरल पावर ने पूरी दुनिया को बनाया है। अंत में फिर से एक अंत में एक प्रश्न होता है कि मेरा वर्तमान और मृत्यु के पश्चात में क्या अस्तित्व है। वहाँ पर वो फिर से उसी सुपरनैचुरल पावर की तरफ विश्वास करता है कि ये जीवन भी उसी से नियंत्रित है, इसके पहले और इसके बाद का भी वजूद वो भी भगवान से संबंधित है या सुपर नेचुरल पावर से संबंधित है। तो ये जो मूल प्रश्न थे, इन सभी प्रश्नों का उत्तर इंसान ने ढूँढने की कोशिश की है और उसके मन में हमेशा एक भाव आया है कि एक पैरेलल, एक समानांतर शक्ति हमारे जीवन के संदर्भ में चल रही है जो हमारे ऊपर नियंत्रित करती है, सब कुछ उसी की मर्जी से चलता है। और हमारे खुद के विचार या हमारा खुद का सेल्फ इमोशन, रचना का सिद्धांत, दुनिया या हमारे जीवन और मृत्यु के पहले के अस्तित्व, ये सब कुछ जाके उससे जुड़ती हैं और उसी से हमारा संपर्क बनता है। फिर ये जो चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें जुड़ती हैं एक दूसरे तीसरे से और ये और करीब अपने आप को लेकर आती हैं और करीब इसमें बनती हैं, ये और एक दूसरे के करीब ये सारी चीज़ें जो हैं, हमारा सेल्फ इवोल्यूशन, रचना का सिद्धांत, दुनिया, मृत्यु के पश्चात का जो हमारा अस्तित्व है, उसके बाद में ये और करीब एक दूसरे से जुड़ती हैं और धीरे धीरे जुड़ती हुई ये धर्म का आकार लेती हैं। धर्म के सहारे फिर हम इनको समझते हैं कि इनका सारी चीज़ें धर्म में हमारे समाविष्ट होती हैं। इंसान धर्म के सहारे इन शक्तियों को जानने की कोशिश करता है और वो विश्वास करता है कि वो जो सुपर नेचुरल पावर है, वो जो ईश्वरीय शक्ति है, वो धर्म के सहारे इंसानों को संदेश देती है, नियंत्रित करती है, उसी की इच्छा के ऊपर चलती है। तो ये एक इंसान के अंदर अपनी सभी चीज़ों को जानने की एक कोशिश थी। अब हम आगे थोड़ा सा विस्तार में ये जानने की कोशिश करेंगे कि किन धर्मों को हमने माना है, किन धर्मों को हमने समझा है और उनके क्या मतलब लगाए जाते हैं।
तो अब हम इस प्रश्न को फिर से समझने की कोशिश करेंगे कि यहूदी मत दुनिया के सबसे प्राचीनतम धर्मों में से एक यहूदी धर्म का इन प्रश्नों के बारे में क्या मत है। फिर से हम अपने उन्हीं प्रश्नों पर आते हैं। Who am आई, मैं कौन हूँ। फ्रॉम वेयर I केम, मैं कहाँ से आया हूँ। What is Universe, ब्रह्मांड क्या है। What is my current existence, मेरे वर्तमान का अस्तित्व क्या है। What will be my existence after death, मेरे मृत्यु या मरने के बाद मेरा क्या अस्तित्व होगा। यहूदी धर्म इजराइल और हिब्रू भाषियों का राजधर्म है और इसका पवित्र ग्रंथ तनख बाइबल का प्राचीन भाग माना जाता है। धार्मिक पैगंबरी मान्यता वाले इस धर्म में एक ईश्वरवाद और ईश्वर के दूत यानी पैगंबर की मान्यता प्राप्त है। अपने लिखित इतिहास की वजह से यह कम से कम तीन हजार वर्ष पुराना माना जाता है। यहूदी धर्म को मानने वाले लगभग डेढ़ करोड़ लोग हैं। ये इस धर्म की शुरुआत अगर हम देखें तो खाड़ी देश जिन्हें हम समझते हैं, मिस्र की नील नदी से ले लेकर इराक के दजला फरात नदी के बीच में आरंभ हुआ। इजराइल सहित अरब के अधिकांश राज्यों पर राज था और ये पूरा क्षेत्र मिस्र से बेबीलोन तक फैला हुआ था। यहूदियों की धर्म भाषा इब्रानी, हिब्रू और यहूदी धर्म ग्रंथ का नाम तनख है, जो इब्रानी भाषा में लिखा गया है, जिसे तालमुद या तोराह भी कहते हैं। असल में ईसाइयों की बाइबल में इस धर्म ग्रंथ को शामिल करके इसे पुराना अहदनामा अर्थात ओल्ड टेस्टामेंट भी कहते हैं। तनख का रचना काल ईसा पूर्व चार सौ चौवालीस से लेकर ईसा पूर्व सौ के बीच माना जाता है। ईसाइयों के धर्म ग्रंथ बाइबल के प्रथम खंड पूर्वाद का पुराना नियम, जिसे ओल्ड टेस्टामेंट कहते हैं, इसे यहूदी धर्म अपना धर्म ग्रंथ मानता है। इसमें परमेश्वर द्वारा विश्व की उत्पत्ति, यहूदी राष्ट्र और ईश्वर से उनका संबंध आदि कहानियों का वर्णन है।
यहूदी धर्म ग्रंथ इब्रानी भाषा में लिखा गया तनक है, जो असल में ईसाइयों की बाइबल का पूर्वार्ध है, जिसे ओल्ड टेस्टामेंट भी कहते हैं। पुराने अहद नामे में तीन ग्रंथ शामिल हैं। सबसे प्रारंभ में तौरात। तौरात शब्द का शाब्दिक अर्थ वही है जो धर्म शब्द का है, अर्थात धारण करने वाला। बाइबल के पूर्वार्ध में जिस धर्म और दर्शन के बारे में बताया गया है वह निम्नलिखित मौलिक सिद्धांतों पर आधारित है, जिसे हम Judaism या यहूदी धर्म के सिद्धांत कहते हैं। यहूदी धर्म विश्वास करता है कि एक ही सर्वशक्तिमान ईश्वर को छोड़कर और कोई देवता नहीं है। ईश्वर इजराइल तथा अन्य देशों पर शासन करता है और वह इतिहास तथा पृथ्वी की एवं घटनाओं का सूत्रधार है। वह पवित्र है। वह अपने भक्तों से यह मांग करता है कि पाप से बचकर पवित्र जीवन बिताएं। ईश्वर एक न्यायी एवं निष्पक्ष न्याय करता है, जो कुकर्मियों को दंड और भले लोगों को इनाम देता है। वह दयालु भी है और पश्चाताप करने से पापियों को क्षमा प्रदान करता है। इस कारण उसे पिता की भी संज्ञा दी जा सकती है। ईश्वर उस जाति की रक्षा करता है जो उससे सहायता मांगती है। यहूदियों ने उस एक ईश्वर के अनेक नाम रखे, अर्थात एलोहिम, याहवे, आदोनोई। इतिहास में ईश्वर ने अपने को अब्राहिम तथा उसके महान वंशजों पर प्रकट किया है। उसने उनको सिखलाया है कि वह स्वर्ग, पृथ्वी तथा सभी चीज़ों की सृष्टि करता है। सृष्टि ईश्वर का कोई रूपांतर नहीं है, क्योंकि ईश्वर की सत्ता सृष्टि से सर्वथा भिन्न है। यहूदी लोग सृष्टिकर्ता एवं सृष्टि इन दोनों को सर्वथा भिन्न समझते थे। यहूदी धर्म में प्रॉफिट, प्रॉफिट को बहुत ज़्यादा महत्व दिया गया है, जिसका अर्थ है नबी। नबी ईश्वर का गुणगान करने वाला, ईश्वर की शिक्षा तथा उसके आदेशों का उद्घोषक। यहूदी धर्म ग्रंथ में उसे ईश्वर का मनुष्य और आत्मा का भी मनुष्य कहा गया है। यहूदी धर्म ऐसी मान्यता है कि ईश्वर या सर्वशक्तिमान ने किसी व्यक्ति से संपर्क किया है और भगवान की तरफ से उनको अपना संदेश वाहक बनाया है। इस प्रकार नबी ईश्वर और मानव जाति के बीच में आधार जैसे कार्य का निष्पादन करने वाले थे। वास्तव में नबी ईश्वर का प्रवक्ता है जो ईश्वर की इच्छा प्रकट करता है और धार्मिक शिक्षा देता है। यहूदी धर्म वैसे मुख्य रूप से 48 प्रॉफिट, 48 नबी लोगों को ये मान्यता देता है, जिसमें सबसे प्रमुख थे इब्राहिम, इसहाक, जेकब, उसके बाद मूसा या मोजेस हम कह सकते हैं जिन्हें, और आने वाले नबी में कुछ और प्रमुख थे जिसमें से डेविड और या हम दाऊद, जिनको हम प्रमुख नबी मान सकते हैं। तो इस प्रकार से यहूदी धर्म पैगंबरी शिक्षा पर विश्वास करता है और आने वाले 48 पैगंबरों ने यहूदी धर्म को सही दिशा में ले जाने का ईश्वर के प्रति संदेश दिया। सबसे पहला जो पूजनीय नाम माना जाता है, बहुत ही सम्मान उसे दिया जाता है, वो है इब्राहिम। इब्राहिम का जीवन काल लगभग 1800 ईसा पूर्व माना जाता है। इब्रानी या इब्राहिम का अर्थात यहूदी जाति के पिता में, बाइबल में इब्राहिम का अर्थ है बहुत सी जातियों का जनक माना गया है। यदि ओल्ड टेस्टामेंट के शुरुआती खंडों पे हम देखें तो इब्राहिम के बारे में बड़ी विस्तार से इसको बतलाया गया है और बड़ी खासियत से बताया गया है कि किस तरीके से वो ईश्वर उनसे संपर्क स्थापित करता है। आगे हम उन्हीं ईश्वर के दिए गए संदेशों को जो अब इब्राहिम को दिया गया उनको विस्तार में हम समझेंगे। प्रभु ने इब्राहिम से कहा, अपना देश, अपना कुटुंब और अपने पिता का घर छोड़ दो और उस देश जाओ जिसे मैं तुम्हें दिखाऊंगा। मैं तुम्हारे द्वारा एक महान राष्ट्र उत्पन्न करूंगा, तुम्हें आशीर्वाद दूंगा और तुम्हारा नाम इतना महान बनाऊंगा कि कल्याण का स्रोत बन जाएगा। जो तुम्हें आशीर्वाद देते हैं मैं उन्हें आशीर्वाद दूंगा, जो तुम्हें श्राप देते हैं मैं उन्हें श्राप दूंगा। तुम्हारे द्वारा पृथ्वी भर के वंश आशीर्वाद प्राप्त करेंगे। ऐसा माना जाता है कि इब्राहिम को ईश्वरीय ईश्वरीयता प्राप्त थी, ईश्वर उनसे सीधा संपर्क करते थे और उन्हें उनके जीवन में कई बार उनकी परीक्षाएं ली गईं और उन परीक्षाओं में इब्राहिम पूरी तरह से सफलतापूर्वक उनकी निष्ठा प्रकट हुई। और इस प्रकार से कहा जाता है कि यहूदी मत में कि इब्राहिम के वंशजों ने ही पूरी दुनिया पे राज किया। एक और घटनाक्रम जिसका ओल्ड टेस्टामेंट बाइबल में बहुत ही अच्छा उदाहरण है, जिसमें ये कहा गया है कि ईश्वर ने इब्राहिम की परीक्षा ली। उसने उससे कहा, इब्राहिम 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 ने उत्तर दिया, प्रस्तुत हूँ। ईश्वर ने कहा, अपने पुत्र को, अपने एक इकलौते को, परम प्रिय इसहाक को साथ ले ले जाकर मोरिया देश ले जाओ। वहाँ पर जिस पहाड़ पर मैं तुम्हें बताऊंगा उसे बलि चढ़ा देना। जब वे उस जगह पहुँचे जिसे ईश्वर ने बताया था, इसके बाद उसने, इब्राहिम ने अपने पुत्र इसहाक को बांधा और उस वेदी के ऊपर रख दिया। तब इब्राहिम ने अपने पुत्र को बलि चढ़ाने के लिए हाथ बढ़ाकर छुरा उठा लिया, परंतु प्रभु का दूत स्वर्ग से उसे पुकार कर बोला, इब्राहिम इब्राहिम। उसने उत्तर दिया, प्रस्तुत हूँ। दूत ने कहा, बालक पर हाथ नहीं उठाना, उसे कोई हानि नहीं पहुंचाना। अब मैं जान गया तुम ईश्वर पर श्रद्धा रखते हो, तुमने मुझे अपने पुत्र, इकलौते पुत्र को भी देने से इनकार नहीं किया। इस प्रकार ईश्वर का दूत इब्राहिम को पुकार कर बोला, यह प्रभु की वाणी है, मैं शपथ खाकर कहता हूँ, तुमने यह काम किया, तुमने मुझे अपने पुत्र, अपने इकलौते पुत्र को भी देने से इनकार नहीं किया, इसलिए मैं तुम पर आशीष बरसाता रहूँगा। मैं आकाश के तारों और समुद्र के बालू की तरह तुम्हारे वंशजों को असंख्य बना दूंगा। वे वे अपने शत्रुओं के नगरों पर अधिकार कर लेंगे। तुमने मेरी आज्ञा का पालन किया है, इसलिए तुम्हारे वंश के द्वारा पृथ्वी के सभी राष्ट्रों का कल्याण होगा। तो इस प्रकार से ये बात ये धर्म ग्रंथ की कहती है कि किस प्रकार से ईश्वर और ईश्वर के प्रति इब्राहिम ने अपनी निष्ठा को साबित किया और वे एक महान पैगंबर कहलाए। सारे बाइबल में इब्राहिम का महत्व स्वीकृत है। वे स्वयं यहूदी जाति के प्रवर्तक थे। इब्राहिम को ईश्वर का दास और मित्र कहा गया। ईश्वर के आदेश पर ये अपने एकमात्र पुत्र इस्माइल का बलिदान करने के लिए तैयार थे। इब्राहिम के द्वारा समस्त जातियों को ईश्वर का आशीर्वाद मिलने था वाला था। वस्तुतः इब्राहिम उन समस्त लोगों के आध्यात्मिक पिता माने जाते हैं जो ईश्वर पर श्रद्धा रखते हैं। इब्राहिम के पोते का नाम याकूब था। याकूब का ही दूसरा नाम इजराइल था। याकूब ने ही यहूदियों की बारह जातियों को मिलाकर एक सम्मिलित राष्ट्र बनाया था। याकूब के बेटे का नाम यहूदा जुदा था। यहूदा के ही नाम पर उसके वंशज यहूदी कहलाए और उनका धर्म यहूदी कहलाया। दूसरे पैगंबर के रूप में बड़ी प्रमुख मान्यता है यहूदी धर्म में, और उसका भी एक घटनाक्रम बड़े अच्छे तरीके से दिया गया है कि मिस्र के फराओ के ज़माने में जन्मे मूसा यहूदी माता-पिता की औलाद थे, पर मौत के डर से उनकी माँ ने नील नदी में बहा दिया था। फिर उनको फराओ की पत्नी ने पाला और मूसा एक मिस्री राजकुमार बने। बाद में मूसा को मालूम हुआ कि वो यहूदी हैं और उनका यहूदी राष्ट्र जिसे फराओ ने गुलाम बना लिया था अत्याचार सह रहा है। मूसा का एक पहाड़ पर परमेश्वर से साक्षात्कार हुआ और परमेश्वर की मदद से उन्होंने फराओ को हराकर यहूदियों को आज़ाद कराया और मिस्र से एक नई भूमि इजराइल पर पहुंचाया। इसके बाद मूसा ने इजराइल को ईश्वर द्वारा मिले दस आदेश दिए जो आज भी यहूदी धर्म में प्रमुख स्तंभ हैं। ईस्वी से लगभग डेढ़ हजार, पंद्रह सौ वर्ष पूर्व अब्राहिम के बाद में यहूदी इतिहास में सबसे बड़ा नाम पैगंबर मूसा का है। मूसा ही यहूदी जाति के प्रमुख व्यवस्थाकार हैं। मूसा को ही पहले से चली आ रही परंपरा को स्थापित करने के कारण यहूदी धर्म का संस्थापक माना जाता है। डेविड दाऊद, जिनका काल लगभग एक हजार ईस्वी पूर्व माना जाता है, इब्राहिमी पवित्र ग्रंथों के अनुसार इजराइल के राजा थे। साउल के उत्तराधिकारी दाऊद इजराइल के संवैधानिक प्रसिद्ध राजा हैं। उन्होंने इजराइल के लिए इजराइल के राज्य को बहुत मजबूत किया। वह ईश्वर के सच्चे भक्त थे और उन्होंने दीनतापूर्वक अपने पापों को स्वीकार किया। उनके लिखे भजन आज भी पूजा में प्रयुक्त हैं। महान योद्धा, प्रशासक तथा भवन निर्माता के रूप में वो न्यायप्रिय हैं। ईसा मसीह दाऊद का पुत्र कहलाते हैं क्योंकि दाऊद के ही राजवंश में वो उत्पन्न हुए थे। दाऊद की भजन संहिता एक हिब्रू की बाइबल और एक ईसाई बाइबल की पुस्तक है जिसे प्राय साल्म कहते हैं। कुल मिलाकर इसके डेढ़ सौ भजन इजराइल के संपूर्ण मजहबी विश्वास को अभिव्यक्त करते हैं। कई साल्म का संबंध राजा डेविड से मिलता है। तो इस प्रकार राजा डेविड, राजा दाऊद यहूदी धर्म के महान पैगंबरों में से एक थे।
ईश्वर के बारे में, ईश्वर के बारे में यहूदी धर्म मानता है यहोवा। यहूदी अपने ईश्वर को यहवे या यहोवा कहते हैं। यहूदी मानते हैं कि यह सबसे पहले यह नाम ईश्वर ने हजरत मूसा को सुनाया था। यह शब्द ईसाइयों और यहूदियों के धर्म ग्रंथ बाइबल के पुराने नियम में कई बार आता है। यहूदी मान्यताओं के अनुसार ईश्वर एक है और उसके अवतार या स्वरूप नहीं है। यहूदियों के अनुसार मूसा को ईश्वर का संदेश दुनिया में फैलाने के लिए मिला था, जो लिखित तनाक तथा मौखिक रूपों में था। यहोना, यहोवा ने इजराइल के लोगों को एक ईश्वर की अर्चना करने का आदेश दिया। एक और ख़ास बात यहूदी धर्म की मानी जाती है कि मूर्ति पूजा का ये तगड़े रूप में विरोध करता है ये, और मूर्ति पूजा को इस धर्म में पाप समझा जाता है। वो माना जाता है कि वे ईश्वर का अपमान है। उस समय यरूशलेम का मंदिर यहूदी धर्म का केंद्र बना और यहूदियों को मसीह के आगमन की आशा बनी रहती थी। निर्वासन के पूर्व से ही तथा निर्वासन के समय में भी यशहा, जेरेमिया, यहेजकेल और दानियेल नामक नबी इस यूदावाद की नींव डाल रहे थे। वे यहूदियों के याहवे के विशुद्ध एक ईश्वरवादी धर्म का उपदेश दिया करते थे और सिखलाते थे कि निर्वासन के बाद जो यहूदी फ़िलिस्तीन लौटेंगे वो नए जोश से ईश्वर के नियमों पर चलेंगे और मसीह का राज तैयार करेंगे। आज भी यहूदी लोग इस प्रसिद्ध यरूशलेम की दीवार पे प्रार्थना करते हैं और अपने ईश्वर को याद करते हैं। यहूदियों को अपने अगले पैगंबर के आने का अब भी इंतज़ार है। वे अपनी प्रार्थना यरूशलेम के पुराने मंदिर में अपनी पुरानी यादों के साथ करते हैं। साथ ही साथ वो मानते हैं कि ये यरूशलेम का मंदिर फिर से अपने भव्य रूप में होगा और ये उनके मसीह के आने की प्रमुख निशानी होगी। प्रारंभ से ही कुछ यहूदियों और बाद में मुसलमानों ने बाइबल के पूर्वार्ध में धर्म तथा दर्शन की व्याख्या अपने ढंग से की है। ईसाइयों का विश्वास है ईसा ही बाइबल में ज्ञात मसीह हैं, किंतु ईसा के समय बहुत से यहूदियों ने ईसा को अस्वीकार कर दिया। आज भी यहूदी धर्मावलंबी सच्चे मसीह की राह देख रहे हैं।
यहूदी मत यहूदी मत सृष्टि की रचना के सिद्धांत को मानता है और उसके उत्पत्ति ग्रंथ में काफ़ी विस्तार से इसके बारे में बताया गया है। सात दिनों का घटनाक्रम का जिक्र किया गया है, जिसमें पहले दिन के घटनाक्रम में जो उल्लेख हुआ है उसको हम आ, सुनते हैं कि वो किस प्रकार से उन चीज़ों का उल्लेख किया गया है। पहले दिन प्रारंभ में ईश्वर ने स्वर्ग और पृथ्वी की सृष्टि की। पृथ्वी उजाड़ और सुनसान थी, अथाह गर्त पर अंधकार छाया हुआ था और ईश्वर का आत्मा सागर पर विचरता था। ईश्वर ने कहा, प्रकाश हो जाए, और प्रकाश हो गया। ईश्वर को प्रकाश अच्छा लगा और उसने प्रकाश और अंधकार को अलग कर दिया। ईश्वर ने प्रकाश का नाम दिन रखा और अंधकार का नाम रात रखा। संध्या हुई और फिर भोर हुआ। ये पहला दिन था। ईश्वर ने कहा, पानी के बीच एक छत बन जाए जो पानी को पानी से अलग कर दे, और ऐसा ही हुआ। ईश्वर ने एक छत बनाई और नीचे का पानी और ऊपर का पानी अलग कर दिया। ईश्वर ने छत का नाम आकाश रखा। संध्या हुई और फिर भोर हुआ। ये दूसरा दिन था। ईश्वर ने कहा, आकाश के नीचे पानी एक ही जगह इकट्ठा हो जाए और थल दिखाई पड़े। ऐसा ही हुआ। ईश्वर ने थल का नाम पृथ्वी रखा और जल समूह का नाम समुद्र, और यह ईश्वर को अच्छा लगा। ईश्वर ने कहा, पृथ्वी पर हरियाली लहलहाए, बीजदार पौधे और फलदार पेड़ उत्पन्न हो जाएं, जो अपनी अपनी जाति के अनुसार बीजदार फल लाएं, और ऐसा ही हुआ। पृथ्वी पर हरियाली उगने लगी, अपनी अपनी जात के अनुसार बीज पैदा करने वाले पौधे और बीजदार फल देने वाले पेड़, और ये ईश्वर को अच्छा लगा। संध्या हुई और फिर भोर हुआ। यह तीसरा दिन था। ईश्वर ने कहा, दिन और रात को अलग कर देने के लिए आकाश में नक्षत्र हों, और ऐसा ही हुआ। ईश्वर ने दो प्रधान नक्षत्र बनाए, दिन के लिए बड़ा, रात के लिए छोटा, और साथ साथ तारे भी। ईश्वर ने उनको आकाश में रख दिया जिससे वे पृथ्वी को प्रकाश दें, दिन और रात का नियंत्रण करें और प्रकाश तथा अंधकार को अलग कर दें। ईश्वर को यह अच्छा लगा। संध्या हुई, फिर भोर हुआ। यह चौथा दिन था।
ईश्वर ने कहा, पानी जीव जंतुओं से भर जाए, आकाश के नीचे पृथ्वी के पक्षी उड़ने लगे। ईश्वर ने मकर और नाना प्रकार के जीव जंतुओं की सृष्टि की जो पानी में भरे हुए हैं, और उसने नाना प्रकार के पक्षियों की सृष्टि भी की, और यह ईश्वर को अच्छा लगा। ईश्वर ने उन्हें आशीर्वाद दिया, फलो फूलो, समुद्र के पानी में भर जाओ, पृथ्वी पर पक्षियों की संख्या बढ़ती जाए। संध्या हुई और फिर भोर हुआ, यह पांचवा दिन था। ईश्वर ने कहा, पृथ्वी नाना प्रकार के घरेलू, जमीन पर रेंगने वाले और जंगली जीव जंतुओं को पैदा करे, और ऐसा ही हुआ। ईश्वर ने नाना प्रकार के जंगली एवं जमीन पर रेंगने वाले जीवों को बनाया और यह ईश्वर को अच्छा लगा। ईश्वर ने कहा, हम मनुष्य को अपना प्रतिरूप बनाएं, वह हमारे सदृश हो। वह समुद्र की मछलियों, आकाश के पक्षियों, घरेलू और जंगली जानवरों और जमीन पर रेंगने वाले सब जीवों पर शासन करे। ईश्वर ने मनुष्य को अपना प्रतिरूप बनाया और उसे ईश्वर का प्रतिरूप बनाया। उसने नर और नारी के रूप में उनकी सृष्टि की। ईश्वर ने यह कह उन्हें आशीर्वाद दिया, फलो फूलो, पृथ्वी पर फैल जाओ और उसे अपने अधीन कर लो। समुद्र की मछलियों, आकाश के पक्षियों और पृथ्वी पर विचरने वाले सब जीव जंतुओं पर शासन करो। ईश्वर द्वारा बनाया हुआ यह सब कुछ देखा और उसे अच्छा लगा। संध्या हुई, फिर भोर हुआ, यह छठा दिन था। इस प्रकार आकाश तथा पृथ्वी और जो कुछ उनमें है सबकी सृष्टि पूरी हुई। सातवें दिन ईश्वर का किया हुआ कार्य समाप्त हुआ। उसने अपना समस्त कार्य समाप्त कर सातवें दिन विश्राम किया। ईश्वर ने सातवें दिन को आशीर्वाद दिया और उसे पवित्र माना, क्योंकि उस दिन उसने सृष्टि का समस्त कार्य समाप्त कर विश्राम किया। और यह है आकाश पृथ्वी की उत्पत्ति का वृत्तांत। तो इस प्रकार यहूदी धर्म हमें ये बताता है कि किस प्रकार से ईश्वर ने सृष्टि की रचना की। मनुष्य की उत्पत्ति। प्रभु ने धरती की मिट्टी से मनुष्य को गढ़ा, उसके नथुनों में प्राणवायु फूंक दी। इस प्रकार मनुष्य एक सजीव तत्व बन गया। इसके बाद ईश्वर ने पूर्व की ओर अदन में एक वाटिका लगाई और उसमें अपने द्वारा गढ़े इस मनुष्य को रखा।
प्रभु ईश्वर ने मनुष्य को अदन की वाटिका में रख दिया, जिससे वह उसकी खेती बाड़ी और देख रेख करता रहे। प्रभु ईश्वर ने मनुष्य को यह आदेश दिया, तुम वाटिका के सभी वृक्षों के फल खा सकते हो, किंतु भले बुरे ज्ञान के वृक्ष का फल नहीं खाना। प्रभु ने कहा, अकेला रहना मनुष्य के लिए अच्छा नहीं, इसलिए मैं उसके लिए एक उपयुक्त सहयोगी बनाऊंगा। तब प्रभु ईश्वर ने मनुष्य को गहरी नींद में सुला दिया और जब वो सो गया तो प्रभु ने उसकी एक पसली निकाल ली और उस जगह को मांस से भर दिया। इसके बाद प्रभु ने मनुष्य की निकाली हुई पसली से एक स्त्री को गढ़ा और उसे मनुष्य के पास ले गया। इस पर मनुष्य बोल उठा, यह तो मेरी हड्डियों की हड्डी है और मेरे मांस का मांस, इसका नाम नारी होगा क्योंकि ये नर से निकाली गई है। वह मनुष्य उसकी पत्नी दोनों नंगे थे, फिर भी उन्हें एक दूसरे के सामने लज्जा का अनुभव नहीं होता था। मगर सर्प ने स्त्री को वाटिका के बीच वाले फल को खाने के लिए मना लिया। उसके बाद स्त्री ने खुद वह फल खाया और उसने अपने पति को भी वह फल खिला दिया। दोनों की आंखें खुल गई और उन्हें पता चला कि वे नंगे हैं, इसलिए उन्होंने अंजीर के पत्ते जोड़ जोड़ कर अपने लिए लंगोट बना लिए। उसके बाद जैसे ही ईश्वर को पता चला, उसने उससे पूछा कि तुमने यह क्या किया? तो उसने उत्तर दिया, सांप ने मुझे बहका दिया था और मैंने वो फल खा लिया है। तब ईश्वर ने सांप से कहा, चूंकि तूने यह किया है, तू सब घरेलू तथा जंगली जानवरों में शापित होगा। तू पेट के बल चलेगा, तेरी जीवन भर तू मिट्टी खाएगा। मैं तेरे और स्त्री के बीच, तेरे वंश और उसके वंश में शत्रुता उत्पन्न करूंगा। वह तेरा सर कुचल देगा और तू उसकी एड़ी काटेगा। उसने स्त्री से यह कहा कि मैं तुम्हारी गर्भावस्था की कष्ट बढ़ाऊंगा, तुम पीड़ा में संतान को जन्म दोगी, तुम वासना के कारण पति में आसक्त रहोगी और वह तुम पर शासन कहेगा करेगा। उसने आदम से कहा, चूंकि तुमने अपनी पत्नी की बात मानी और उसका वृक्ष का फल खाया है जिसको खाने से मैंने तुम्हें मना किया था, वह भूमि तुम्हारे कारण शापित होगी। तुम जीवन भर कठोर परिश्रम करते हुए उसकी जीविका चलाओगे और तुम पसीना बहा बहा कर अपनी रोटी खाओगे, जब तक तुम उस भूमि में नहीं लौटोगे जिसे तुम बनाए गए हो, क्योंकि तुम मिट्टी से हो और मिट्टी में ही मिल जाओगे। पुरुष ने अपनी पत्नी का नाम हेवा रखा, क्योंकि वह सभी प्राणियों की माता है।
तो इस प्रकार हिंद यहूदी धर्म ग्रंथ में सृष्टि की रचना का विस्तार से वर्णन मिलता है। आगे आदम के बारे में प्रभु ईश्वर ने कहा है कि प्रभु ईश्वर ने आदम और उसकी पत्नी के लिए खाल के कपड़े बनाए, उन्हें पहनाया और उसे कहा कि भले बुरे का ज्ञान प्राप्त कर मनुष्य हमारे सदृश बन गया है, कहीं ऐसा न हो कि वह जीवन वृक्ष का फल तोड़कर खाए और अमर हो जाए। इसलिए प्रभु ईश्वर ने अदन वाटिका से उसे निकाल दिया और मनुष्य को उसी भूमि पर खेती करनी पड़ी जिससे वह बनाया गया था। इस प्रकार आदम और हेवा ने अपनी अपनी संतति को, अपने बच्चों को पैदा कर इस दुनिया को आबाद किया। यहूदी धर्म में मान्यता है कि मृत्यु के पश्चात रूह, आत्मा व शरीर दोनों अलग हो जाते हैं। अंतिम दिन न्याय का दिन, ईश्वर का दिन पर यहूदी धर्म विश्वास करता है। वह विश्वास करता है मसीहा का युग आएगा, फिर से यरूशलेम का मंदिर भव्य बनेगा, फिर से सारे मृतक व उनकी आत्मा को एक किया जाएगा, सभी मृतक फिर से जी उठेंगे, इसे कयामत कहा जाएगा। ये सभी का न्याय होगा, वह वह एक एक करके ऊपर उठाए जाएंगे। मसीह ईश्वर के साथ बैठकर सबका न्याय करेंगे। मसीह अपनी चुनी हुई यहूदी जनता का उद्धार करेंगे और वे उन्हें स्वर्ग ले जाएंगे, जहां वे सदा के लिए आनंद उठाएंगे। तो इस प्रकार यहूदी धर्म अपने विचारों को मानता है। कुछ खास बुनियादी से बातों पर अगर हम यहूदी धर्म के विश्वास को अगर देखें तो वो मानता है भगवान ही सृष्टि के रचयिता हैं। ईश्वर ने यहूदियों को चुन लिया है। ईश्वर नबी या पैगंबर के जरिए संपर्क करते हैं। भविष्य में मसीह आएंगे और वो ईश्वर का राज स्थापित करेंगे। तो ये मुख्य सिद्धांत है जिस पे यहूदी धर्म विश्वास करता है, इनको मानता है। यहूदी धर्म एक भावना प्रधान धर्म है और वे अपने धर्म पर गहरी आस्था प्रकट करते हैं। तो ये थी जानकारी यहूदी धर्म के बारे में। वे अपने बारे में क्या सोचते हैं, कुदरत के बारे में क्या सोचते हैं, ईश्वर के बारे में क्या सोचते हैं, जीवन के पश्चात उनके जीवन का क्या अस्तित्व है।
तो ये था भाग दो Judaism religion universe God and we का। इसके साथ साथ मैं आपको फिर से जानकारी देना चाहूँगा कि इन जानकारियों को और ज़्यादा विस्तार में जानने के लिए पूरे छः भाग को आप फिर से देखें। पहला भाग जो है वो Hindu religion universe God and we, दूसरा भाग है Judaism religion universe God and we जिसे हमने अभी देखा, तीसरा भाग है Christianity religion God universe God and we, चौथा भाग इसका जो है Islam religion universe God and we, पांचवा भाग है Buddhism religion universe God and we, छठा भाग है विज्ञान Universe God and we. तो ये सारे धर्म क्या सोचते हैं इस दुनिया के बारे में, भगवान के बारे में और अपने बारे में, और फिर पूरी तरह से इसका एक वीडियो बना हुआ है जिसमें सभी धर्मों के बारे में बताया गया है और ये क्या सोचते हैं अपने बारे में। तो और ज़्यादा जानने के लिए मैं आपसे अनुरोध करूंगा कि इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और इस जानकारी को अगर आपको पसंद आई है तो सकारात्मक शब्दों में कमेंट बॉक्स में अपने राय व विचार रखें।